आज मैंने बन्नू से कहा, देख्यार बन्नू, ऐसा दोर आगया है कि संसद, कानून, सम्विदार, कोड़, सब्दकार हो गया है बड़ी-बड़ी मांगे, अन्शन और आत्ना की धंकी से पूरी हो रही है प्रजात अंत्र ऐसा पगया है, यह एक आत्मी के मर जाने या भूके रह जाने की धंकी से करवणों लोगों के भागे का फैसला हो रहा है इस समय तू भी उस औरत के लिए अन्शन करही डाल बन्नू सोचने लगा कि वर राधिका बावु की बीवी सावित्वी के पीछे सालों से पढ़ा है भगाने की कोशिश में तो एक बार पेड़ भी चुका है तलाग दिद्वाकर उसे घर में रह नहीं सकता जो भी सावित्वी बन्नू से नफरत करती है दोस्तों मैं अतनू आज शनीवार है और हर शनीवार आपको कहानी सुनाने का वादा रहता है आज सुना रहा हूं हरी शंकर परसाई का व्यंग दस दिन का अंचन तो आगे शुरू करते हैं बन्नू सोचकर बोला मगर क्या इसके लिए अंचन हो सकता है मैंने का अभी तो हर चीज के लिए अंचन हो सकता है अभी तो बाबा संकी दास ने अंचन करके कानूर बनवा दिया है कि हर आदमी जटा रखेगा और कभी धोएगा नहीं तमाम सिरों से बदबू आए जा रही है इस सब को देखे तो तेरी मांग बहुत छोटी है वो भी एक औरत के लिए तब ही सुरेंद्र बोला यार कैसी बात करते हो तुम लोग किसी की बीवी हापने के लिए कोई अंचन होगा हमें कुछ तो शर्मानी चाहिए लोग हासेंगे मैंने का अरे यार शर्मान तो बड़े बड़े अंचनिया सादू संतों को नहीं आई हम तो बहुत मामूली आदमी है अब जहां तक हसने का सवाल है गोरक्षा आंदोलन पर सारी दुनिया के लोग इतना हच चुके हैं कि उनका पेड़ दुखने लगा है एक्सपर्ट से कंसल करना चाहिए बाबा संकी दास इस मामले के विशेशक है और उनकी अच्छी प्रैक्टिस भी चल रही है उनके निर्देशन में इस वक चार आदमी अंचन कर भी रहे है बाबा संकी दास कि यहां पहुंचे तो उन्हें पूरा मामले सुनकर का ठीक है मैं इस मामले को हाथ में ले सकता हूँ पर जैसा कहूं वैसा करते जाना तू आत्मदा की धंकी दे सकता है बन्नु काम गया फुला मुझे डर लगता है संकी दास बोले जलना थोड़ी है रे इसे धंकी देना है बन्नु बोला मुझे तो उसके नाम से भी डर लगता है अब बाबा बोले एक काम कर तू अंचन कर डाल इस्यू तो हम बनाई लेंगे बन्नु बोला मर तू नहीं जाओंगा बाबा ने का चत्र खिलाडी मान ज़रते बेटा वे एक काम मेडिकल रिपोर्ट पर और दूसरी मध्यस्ट पर रखते हैं तू चिंता मत करो हम तुम्हें बचा लेंगे और वह औरत भी दिला देंगे ग्यारा जन्वरी का दिन है आज बन्नु आमराण अंचन पर बैठ गया है टेंड में धूब दिये जल रहे है एक पार्टी भजन का रही है सबको सन्मती दे भगवान बाबा सन्की दास ने बन्नु के नाम से जो पंप्लेट छपा कर बटवाया है वो बड़ा जोड़दार है उसमें बन्नु ने कहा है मेरी आत्मा से पुकार उठ रही है कि मैं आदूरी हूँ मेरा दूसरा खंड सावित्री में है दोनों आत्माखंडों को मिलाकर एक करो या मुझे भी शरीर से मुक्त करो मैं आत्माखंडों को मिलाने के लिए एंचापर बैठा हूँ अगर सावित्री मुझे नहीं बिलती तो मैं इस आत्म खंड को अपनी नश्वर देशे मुक्त कर दूँगा मैं सत्य पर हूँ, इसलिए निडर हूँ यह सब देखकर सावित्री बावा संकी दास के पास आई और गुसिम बोली, यह हराम जादा मेरे लिए अंचन पर बैटा है ना बावा बोले, देवी, उसे अप्शब्द मत कहो वा पवित रंशन पर बैठा है, पहले हराम जादा रहा होगा, अब नहीं वा तो अंचन का रहा है सावित्री ने कहा, मगर मुझसे पूछा तो होता, मैं तो उस पर थूखती हूँ बाबा बोले, देवी, तु तो इश्यू है, और इश्यू से थोड़े पूछा जाता है को रक्षा अंदुरन वालों ने कह से कहा पूछा था कि तेरी रक्षा के लिए अंदुरन करे या नहीं मेरी सलाह है, अब तो मैं तुम्हारा पती यहां ना आए एक-दो दिन में जन्मत बन जाएगा, और तब तुम्हारे अब शब्द जन्ता परदाश नहीं करेगी साविती बन मुनाते हो चली गई, बन्नू उदास हो गया, बाबा ने फिर समठाया जन्ता मत करो, अंत में तो सत्ती ही जीता तीरा जन्वरी, बन्नू भूख का बहुत कच्चा है, तीसरे दिन ही कराने लगा पूछा, जय प्रकाश नरायन आए मैंने कहा, वे पांच में चटे दिन आते हैं, उनका नियम है, उनको सूचना दिर दी गई है बन्नू ने आख बंद करनी बोला, भाईया, जय प्रकाश बाबू को जल्दी बुला लाओं आज कुछ पत्रकार भी आये थे, बड़ी दिमाग पच्ची करते रहें, पूछने लगे, उगवास का प्रयोजन कैसा है बाबा ने कहा, अब प्रयोजन वयोजन नहीं देखा जाता, अब तो इसके प्राण बचाने की समस्या है अंचन पर बैटना इतना बड़ा आत्म बलिदान है, कि प्रयोजन भी पवित्र हो जाता है कितने ही लोग दूसरे की बीवी को चीदना चाहते हैं, अगर उन्हें तरकीब नहीं पता अगर अंचन सफल हो गया, तो ये आपनी जंता का मारदर्शन करेगा शवदा जंगर एकल में, बन्नू और कमजोर हो गया है अब वह अंचन तोड़ने की धंगी देने लगा इसचे तो हम लोगा मूँ काला हो जाएगा पर आज बावा ने एक और कमाल कर दिया किसी स्वामी रसनन्द का लेख अख़बारों में छपवा दिया स्वामी जी ने कहा, मुन्हें तपस्य कारण भूत और भविश्य दिखता है मैंने पता लगा लिया है कि बन्नू पूरु जन्में रिशी था और सावित्री रिशी की पतनी बन्नू का नाम उस जन्में रिशी वनमानुष था उसने तीन हजार साल बाद अफे नर्दिय धारण की है सावित्री का उससे जन्म जन्मांतर का संबन्ध है या घोर अधर्म है कि एक रिशी की पतनी को राधिया प्रसाज ऐसा साधरण आदमी अपने घर में रखे जन्ता से मेरा आक्रा है कि इस अधर्म को ना होने दे ले कफ़ अथा सर हुआ कुछ लोग धर्म की जय हो जैसे नारे लगाते पाए गए एक भीड तो राधिया बाबु के घर के साब में नारे लगा रही थी राधिया प्रसाज पापी है पापी का नाश और धर्म की जय हो पंद्रा जन्वरी का दिन राध को राधिया बाबु के घर पर पत्थर भेगे गए जन्मत बन गिया है लोग यह कहते पाए गए बेचारे को पाँच दिन हो गए है भूका पड़ा है धन है इस निश्ठा को उस पत्थर दिल का कलेजा नहीं पिखलता कैसा बेश्रम मर्द है उसका बड़ा पाप है रिशी की पत्ति को घर में रखना जारा सौभाग वतियों ने तो बन्नु को तिलक किया और आरती उतारी बन्नु बहुत खोश हो गया सौभाग वतियों को देखका उसका जी उचलने सा लगता है इसी दिन शाम को जय प्रकाश डाराइट भी आ गए कुछ नाराज से थे कहने लगे मैं किस-किस के प्राण बचाओं मेरा के यही धन्दा है रोज कोई अंचन में बैड़ आता है और चिलाता है प्राण बचाओं अरे प्राण ही बचाना है तो खाना क्यों नहीं खा लेता दूसरे की बीवी चीनने के लिए अंचन जैसे पवित्र का अस्तर का इस्तिमाल कर रहे है हमने समझा रहे हैं कि इस उड़े किसम का है आत्मा पुकार उठी थी मिर्शान तो हुए और बोले अगर आत्मा की बात है तो मैं इसमें हाट डालूँगा जैप्रकाश बाभू मध्यस्ता करने को राजी हो गए विस सावित्री और उसके पती से मिलकर फिर प्रधान मंत्री से मिलेंगे बड़े दीन भाव से जैप्रकाश बाभू की तरफ देख रहा था बाद में हमने उससे कहा अब इस साले इस तरह दीनता से मध्देखा कर 16 जनवरी का दिन जैप्रकाश बाभू का मिशन फेल हो गया कोई मानने को तयार नहीं है दान मंत्री ने कहा हमारी बन्नू के साथ साहन भूती है पर हम कुछ कर नहीं सकते हैं उससे उप्वा सोड़वाओ तब शांती वारता द्वारा कोई समस्या काई डूड़ा जाएगा बाबा संकी दाज निराश नहीं हुए उन्होंने कहा पहले सम्मान को नामन्जूर करते हैं यहीं पता है अब आंतुला नतेज करो अकबारों में छपवाओ कि बन्नू की पेशाब से काफी ऐसी टोन आने लगा है ऐसी टोनी के रसाइन होता है बाबा को थोड़ा रसाइन क के रहती है आप कहते हैं आंदोलन में जातिवा कपुड देने का मौका आगया है बन्नू ब्रामण और राधीगा प्रसाइध कईस्तुं को अधर राधीगा बालू ही द्रब से पस्ताव आया कि बन्नू सावित्ति से राकी बनवाले जसाब ने एक सुर में नामन्जूर कर बन्यों की म्रत्यूं के भैंकर परिम्राम होंगे। उधर ब्राम्वन समा के मंत्री का बयान शब गया। उन्हों इसे ब्राम्वनों की इज़त का मामना बना दिया। सीधी कारवाई की दम किले डाली। संकीदास का भी यही कहना है कि कल्या परसों तक कर्फ्यू लगवा दिया जाया चाहिए। दफ़ा 244 त्रॉंत लग जाए। इससे केस मजबूत बुलाएगा। अठारा जन्वरी रात को ब्राम्वनों और कायस्थों के घरों पर पत्थर फिकवाए गए। सुबह ब्राम्वनों और कायस्थों के दो दलों में जमकर पत्थरा हुआ। शहर में दफ़ा 144 लग गई है। प्रतिनीदी मंदन प्रधान मंत्री से मिला। उन्होंने कहा इसम सारे देश में आग लग जाएगी। प्रधान मंत्री बोले पहले अंशन दो तुड़वाओ। हमने कहा सरकार संधानते करूप से मान को स्विकार कर ले और एक कमेटी बैठा दे जो रास्ता बता है कि वह और अवरत बन्नू को कैसे मिल सकती है। सरकार अभी सिती को देख बन्नू को अभी कुछ और कश्ट भोगना होगा। वह आरता में डेट लॉग जैसा आ गया है। रात को हम लोगों ने बुलस चौकी पर पथर पहकवा दिये। इसका कुछ अच्छा सा रुगा। उन्नी जनवरी का दिन। बन्नू बहुत कम जोर हो गया है। घबर आ रहा है कि हम लोगों ने उसे फसा दिया है। अगर उसने कहीं बोलबाल दिया तो हम लोग एक्स्पोस हो जाएंगे। अब ने उससे कहा अब अगर वह यूजिएंशन तो देगा तो जंता उसे माट डालेगी। खेर 20 जनवरी का दिन आ गया डेट लॉग बने हुआ हुआ है। सरकार भी कुछ घबराई मालूम होती है। साधू संग्य ने भी समर्थन कर दिया है। प्रापण सवान ने अल्टीमेटम दे दिया है कि दस भामन आग दहा कर लेंगे। सावित्री ने अगर तकी कोशिश की थी और बचा ली गई। बन्नू के दर्शनों के लिए लाइन सरकार कोई भगा ले जाए। 21 जन्वरी का दिन बन्नू की मांग सिध्धान का मान ली गई है। व्यावहार एक समस्या को सुलजाने के लिए एक कम्नेटी बना दी गई है। भजन और प्राठ्थना के बीच बाबा सन की दास ने बन्नू को रस पिलाया। बाबा ने कहा जन इसे सौधा कर लिया है अपना पचाप करादे के लिए। उन्होंने कफी बड़ी रकल भी दी है ये अंदर की बात है। लोगों के पैर पढ़ते हुए बन्नू ने बहुत ही दीमता से कहा सब ईश्वर की इक्षा से हुआ है। मैं तोसका माद्या मूँ। जोर जोर से नार काफी पुरा है। पर आज भी उसी इश्दत के साथ का है। वैसा ही कटाक्ष, वैसा ही। कहते हैं कि भारत में सबसे जादा युवा आबादी है। कई युवा पढ़ लेकर घर के लिए दाना पानी चुटाने में जुटे हुए हैं। कई नेताओं के पीछे घूब रहे ह हैं। कई लड़के पूस्टों पर नेताओं को भाईया ऐसे लिख जाते हैं कि उनका खुद का भाई भी शर्मा जाए। कई युवाओं को तुम मोबाइल सही निजात नहीं मिल पा रही। पता हैं कि मोबाइल पर कौन सी खांती नाने का मश्गूर है। नेता लोगों को हैं और लोग हैं कि आसानी से बातों में भी आ जाते हैं। और इन सब के बीच हमको अपना देश एक जब टाप पर जाएगे। बिलकुल टाप पर। अगरे शनिवार शाम 6 बज़े आनी के यूट्यूब चैनल पर फैरिक नहीं कहानी लेकर हूँगा। तब तक स्वस्त र असुनते रहे यह मुझ है यानिया दोलते हैं। जय है। वाच आनी टीदी असली है यह मुझ है यह यह कर घख लयक में होजडमत्स कैनल पर एक इस सेयों लेक आनी झाल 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 झाल